अब इसको हिंदे में बोले तो कहावत एक छोटी लोप्रिये कहावत है जिसमें ग्यान या सलहा का अंस होता है जो हमें जिन्दकी के बारे में कुछ बताती है प्रोबर्ब वो है तो प्रोबर्ब किस तरह का सेंटेंस होता है अभी हमें आपको बताएंगे एक्जाम्पल ले लेते हैं यहां से सुरू करेंगे तिट फोर टैट तो इसका हिंदी में क्या मतलब होता है जैसे को तैसा ओके तिट फोर टैट तो इसको हम प्रोबर्ब बोलते हैं नमबर टू एक्जाम्पल डू इविल आड लुक फोर लाइक ओके अब इसका क्या मतलब होता है कर बुरा तो हो बुरा डू इविल एंड लुक फोर लाइक कर बुरा तो हो बुरा अब तिसरा एक्जाम्पल लेके चलते हैं थर्ड एक्जाम्पल कास्ट इन दी सेम माउल्ड तो इसका यह जो काहवत है इसको हिंदे में कैसे बॉला जाता है एक ही हाली के चट्टे बट्टे तो इस तरह से प्रोबर्ब हम डेली लाइफ में यूज कर सकते हैं एक्जाम्पल के तोर पे अगर किसे का बताना हो समझाना हो तो हम इस तरह से हम शॉट सेंटेंस यूज करते हैं जैसे हम प्रोबर्ब कहते हैं अब आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा वीडियो अच्छे लगे तो प्लीज चैनल को जरू सब्सक्राइब कर दिजेगा और नाटिफिकेशन को प्लीज हीट कीजेगा ताकि जब भी मैं पे नए वीडियो अप्लोड करूं तो इसका नेटिकेशन आपको जाए और आप मेरा वीडियो देख सकें